एक मछली जिसका ग्रोथ तीन महीने में एक केजी, दूसरी मछली जिसका ग्रोथ छः महीने में एक केजी। देखने में एक का कलर थोड़ा सा ग्रीनिश जैसा, दूसरे का कलर ब्लैकिश जैसा, और एक का नाम ब्लैक कार्प, दूसरे का नाम ग्रास कार्प। दोस्तों, स्वागत करते हैं अपने YouTube channel Fish Farming and Seeds पर। मेरा नाम बबलू सिंह, बिहार हाजीपुर के रहने वाले। हमारा कोलकाता निहाटी में ये ब्लैक कार्प हो, ग्रास कार्प हो, सिल्वर कार्प हो, अमूर कार्प हो, जयंती रोहू हो, सारे मछलियों का, यानी जो भी मछली अपने देश में भारत में पालन होता है, बिहार में पालन होता है, जब हम भारत का ही बात बोल दिए तो फिर बिहार में, यूपी में, जहाँ कहीं भी जो मछली का पालन होता है, सारे मछलियों का सीड हमारे पास उपलब्ध रहता है। और आपके डिमांड पर हम आपके नज़दीकी बड़े वाले रेलवे जंक्शन तक बच्चे को भेजते हैं। दूसरा, हमारा मेडिसिन का भी काम होता है। आपके तालाब में पल रही मछलियों को कुछ दवाओं की भी आवश्यकता होती है। फीडिंग कराते हैं, कुछ दवा भी डालते हैं, ग्रोथ जल्दी पाते हैं, मछली में बीमारियां नहीं लगती है, तालाब में ऑक्सीजन का शॉर्टेज नहीं होता है, अमोनिया नहीं बनता है। अगर आपके तालाब में इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है, मछलियां सारी ऊपर आ रही हैं, आपको जियोलाइट डलवाना चाहिए, साथ में ऑक्सीजन टैबलेट भी डलवाना चाहिए। बच्चे मंगवाने के लिए किसी भी तरह का मेडिसिन ग्रोथ वाली hyper growth, yeast powder, mineral mixture powder मंगवाने के लिए दिए हुए नंबर पे कॉल करेंगे। अब हम बात करते हैं ग्रास कार्प के बारे में, बात करेंगे इस वीडियो के माध्यम से, और ब्लैक कार्प, काली दिखने वाली मछली ब्लैक कार्प के बारे में। इन दोनों मछलियों का फीडिंग हैबिट अलग अलग है। देखने में लगभग एक समान शारीरिक बनावट, यानी देखने में फर्क करना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। दोनों देखने में सेम टू सेम लगेगा अगर ब्लैक कार्प का रंग काला नहीं होगा तो। कलर से ही हम पहचानते हैं। दूसरा, ग्रोथ काफ़ी फास्ट होता है ब्लैक कार्प का। अगर आपके तालाब में घोंघा, जिसे स्नेल के नाम से जानते हैं, यह घोंघा आपके तालाब में है, स्नेल तालाब में है, यकीन मानिए आपका ब्लैक कार्प तीन महीने में एक केजी हो जाएगी। परंतु डेंसिटी का ख्याल रखना है। बहुत सारे लोग बात करते हैं, पाँच हजार ब्लैक कार्प भेज दीजिएगा सर जी। ऐसा नहीं करना चाहिए। एक एकड़ में हार्डली हार्डली अगर बहुत ज़्यादा आपके तालाब में घोंघा है तो मात्र 400 से 500 पीस हार्डली, नहीं तो 200 भी डाल सकते हैं, ज़्यादा अच्छा ग्रोथ आएगा। डेंसिटी बढ़ाइएगा दूसरे मछलियों की तरह तो फिर ब्लैक कार्प का ग्रोथ नहीं आएगा। कुछ मछलियाँ बड़ी बड़ी हो जाएंगी परंतु कुछ छोटी ही रह जाएंगी, इसलिए डेंसिटी का हर समय ध्यान रखना है। ऐसे तो जब आप आईएमसी या फिर विदेशी कार्प का पालन करते हैं तो उस पोजीशन में आपको डेंसिटी का ख्याल हरदम ही रखना पड़ता है। अब हम बात करते हैं ग्रास कार्प के बारे में। ब्लैक कार्प का जहाँ फीडिंग हैबिट घोंघा खाती है तो घोंघा खाती है ब्लैक कार्प, परंतु इसका मतलब ये नहीं है। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि अगर हमारे तालाब में ब्लैक कार्प है और हम उस तालाब में छोटे बच्चे आप ही से मंगा करके डालते हैं तो क्या यह ब्लैक कार्प उन बच्चों पर अटैक करती है? कतई नहीं, ऐसा कतई नहीं है। घोंघा खाती है ये ब्लैक कार्प, मांसाहारी है, परंतु दूसरे मछली के बच्चे को यह नुकसान नहीं पहुंचाती है। इसका आपको ध्यान रखिए। अगर आपके तालाब में छोटे बच्चे हैं भी या फिर आप डालने वाले भी हैं महीने दिन बाद, दो महीने बाद, और आप डर रहे हैं कि अगर ब्लैक कार्प हमने अपने तालाब में डाला और उसके बाद छोटे बच्चे डाला दूसरे मछलियों का आईएमसी आकार पे या जो कोई भी, तो नुकसान पहुंचाएगा शायद ब्लैक कार्प, तो ऐसा नहीं है। आप इसके लिए निश्चिंत रहिए, नुकसान नहीं होने वाला है। दूसरा हम बात करते हैं हरदिल अजीज मछली ग्रास कार्प। हरदिल अजीज मछली इसलिए हम बात कर रहे हैं, डिमांड काफ़ी रहता है इनका। सबसे ज़्यादा पालन ग्रास कार्प का ही होता है बिहार में, यूपी में, झारखंड में, बंगाल में भी। परंतु इसके डेंसिटी को भी ध्यान रखना है। बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं कि सिर्फ और सिर्फ ग्रास कार्प डालने लगते हैं। होता यह है कि कहीं से वे बच्चा मंगवाते हैं, कुछ ग्रास कार्प का बच्चा अपने तालाब में डाल लेते हैं या किसी तरह से डल जाता है। तो जब कम बच्चा रहता है उनके तालाब में, किसी भी मछली का हम बात कर रहे हैं, सिर्फ ग्रास कार्प का ही नहीं, तो उसका ग्रोथ स्वाभाविक है कि ज़्यादा ग्रोथ आ जाएगा। अगर आपके तालाब में कुछ बच्चे कहीं से ग्रास कार्प का आ गए हैं तो वे बहुत कम समय में तीन चार महीने में डेढ़ के जी दो के जी के हो जाएंगे। परंतु जब आप डेंसिटी बढ़ा करके डालिएगा, एक ही तरह का मछली डाल दीजिएगा, यह देख करके कि हमारे तालाब में तो ग्रास कार्प का ग्रोथ काफ़ी बेहतर होता है, क्यों ना हम सिर्फ ग्रास कार्प का ही पालन कर लें, तो इस पोजीशन में फिर आपका ग्रोथ रुक सा जाएगा, न के बराबर आएगा। डेंसिटी हर समय, चूंकि ग्रास कार्प मछली आपके तालाब के मिडिल लेयर में रहने वाली है, उसका फीडिंग हैबिट हरा चारा है, तो और यह ग्रास कार्प मछली जो है अपने वजन का लगभग तीन गुना अगर घास इसको आप हरा चारा दीजिएगा सफिशिएंट मात्रा में, तो जो भी इसका वजन है, एक मछली अपने वजन से तीन गुना ज़्यादा खाना खा लेती है और उतना बीट भी करती है। तो डेंसिटी चूंकि यह मध्य में आपके तालाब के मिडिल लेयर में रहने वाली मछली है, तो तीस परसेंट ही इस मछली का स्टॉकिंग करिएगा, ज़्यादा करिएगा फिर ग्रोथ प्रभावित हो जाएगा। और अगर आप हमसे बच्चा मंगवाइएगा तो हमको बोलिएगा सर आपने बच्चा अच्छा क्वालिटी का नहीं दिया, ठग लिया है, लेकिन वहाँ गलती आप करिएगा। बहुत सारे लोग हैं, आज भी एक आदमी ऑर्डर किए हैं सिर्फ दो हज़ार पीस ग्रास कार्प का, हमने उनको मना किया परंतु फिर भी वे नहीं मान रहे हैं। हमने बात किया उनसे कि भैया हमको पैसे से मतलब है, आप पैसा देंगे, मेरे मना करने के बावजूद आप नहीं मान रहे हैं तो ग्रोथ नहीं आएगा, उसकी जिम्मेवारी हम नहीं लेंगे। वे बोल रहे हैं कि नहीं नहीं, हमारे तालाब में ग्रास कार्प का पिछले साल बहुत अच्छा ग्रोथ आया था, बहुत कम दिनों में ही डेढ़ डेढ़ दो दो के जी की मछलियाँ हो गई थी, तो हमको बच्चा भेजने में कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा हम बताना चाहेंगे, ग्रास कार्प का पालन आसान है। हरा चारा आप जितना खिला सकते हैं, अपने वजन का तीन गुना तक चारा यह खाती है, ग्रोथ भी काफ़ी बेहतर आती है। अगर आप फिंगर साइज के बच्चे अपने तालाब में डाल लेते हैं, तीन इंची साढ़े तीन इंची वाली, तो हम अंदाज़ा करते हैं कि अगर डेंसिटी आपका सही रहेगा, ये छः महीना में एक के जी बन के दिखा देगी आपको, हार्वेस्ट योग्य हो जाएगी। दोस्तों, वीडियो ज़्यादा बड़ा हम नहीं बनाते हैं। दिए हुए नंबर पे आप कॉल करके इंडिया में एक बार फिर से हम बताना चाहेंगे, किसी भी मछली का पालन आप करना चाह रहे हैं अपने तालाब में, दिए हुए नंबर पे कॉल करेंगे, हम पेमेंट पहले मंगाएंगे आपसे, दो तीन दो तीन दिनों का वक्त लेंगे आपसे, समय लेंगे, आपके नज़दीक में जो भी सबसे बड़ा वाला जंक्शन होगा वहाँ तक बच्चे भेज देंगे। कितने साइज के बच्चे हम भेजते हैं? एक इंची वाले, हाफ इंची वाले, और स्पॉन भी सारे मछलियों का उपलब्ध हो चुका है। यहाँ तक कि रोहू का, जीआई कतला का, मृगल का, सारे मछलियों का स्पॉन भी उपलब्ध है। नंबर पे कॉल करके अपना बच्चा मंगा सकते हैं जितना जल्दी हो सके। मेडिसिन भी मंगा सकते हैं। जेके फ़िश फ़ीड का डीलरशिप लेने वाले लोग जो भी इंटरेस्ट होंगे, इंटरेस्टेड होंगे, वे दिए हुए नंबर पे आप कॉल करके डीलरशिप मुझसे प्राप्त कर सकते हैं या अपने मछलियों को खिलाने के लिए दाना मंगवा सकते हैं। बिहार हाजीपुर में हमारा स्टोर है, अब पटना में हमारा स्टोर खुलने ही वाला है। डंप पॉइंट हमारा जेके फ़िश फ़ीड का पटना में ओपन होने वाला है। हर जगह हम दाना अब यहीं से भेजेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।